हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel.
तो फ्रेंड्स, आज हम अपने फ्लैग को रिप्रेजेंट करके मोमोज़ बनाएंगे, Tiranga Momos, वो भी फ्लावर शेप में।
अगर आप भी Republic Day पर या Indipendence Day पर कोई रेसिपी की तलाश में हैं, कुछ बनाने की तलाश में हैं, तो इस Tiranga Momos को ज़रूर से बनाएं। तो चलिए बनाते हैं Tiranga Momos.
और इस Tiranga Momos में जो हम कलर इस्तेमाल करेंगे वो भी हेल्दी होंगे, यानी पालक से लेंगे हम ग्रीन कलर, तो उसके लिए हम पालक को ब्लांच कर लेंगे। तो खौलते हुए पानी में हम डाल देंगे पालक और एक बाउल में हम लेंगे बिल्कुल चिल्ड वाटर। आप चाहें तो बर्फ़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और 30 से 40 सेकंड के बाद जो है हम पालक को निकाल कर उस चिल्ड वाटर में डाल लेंगे। इससे ज़्यादा हमें इसे कुक नहीं करना है, वरना पालक का कलर जो है वो डार्क हो जाएगा। अब हमें इस पालक का जो है वो प्यूरे बना लेना है। इस मेथड को ब्लांच मेथड कहते हैं। इससे जो है पालक का ग्रीन कलर जो है वो वैसे ही हरा रहेगा। तो अब हम इसका जो है प्यूरे बना लेते हैं। ऑरेंज कलर के लिए हम यूज़ करेंगे ऑरेंज कलर वाली गाजर। तो गाजर को हमें अच्छे से छील लेना है। गाजर को हम अच्छे से वॉश कर लेंगे और अब हम इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे ताकि ये अच्छे से पिस जाए। और अब इन गाजरों को हमें पीस लेना है, इनका प्यूरे तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर हमने ग्रीन कलर जो है वो पालक से लिया है और ऑरेंज कलर हमने ऑरेंज वाली गाजर से लिया है। अब इस पिसी हुई गाजर को जो है हमें अच्छे से छान लेना है। क्या होता है ना, बाज़ दफ़ा गाजर को पीसने के बाद भी उसमें जो है वो छोटे-छोटे चंक्स रह जाते हैं, तो उसे हमें डिस्कार्ड कर लेना होता है। तो यहाँ पर हम इसे छान लेंगे और वो जो चंक्स बच गए हैं उसे हम डिस्कार्ड कर लेंगे। तो ये देखिए स्मूथ सी हमारी गाजर की प्यूरे जो है वो रेडी हो गई है। अब हम चलते हैं डो बनाने के प्रोसेस में। तो डो बनाने के लिए एक बाउल में हम लेंगे हाफ कप और 3 बड़ा चम्मच मैदा, हाफ टी स्पून नमक ऐड करेंगे हम इसमें और हाफ टी स्पून हम इसमें ऑयल ऐड करेंगे। और अब डो बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे 3 बड़ा चम्मच गाजर की प्यूरे और इसी से हमें गूंद लेना है इस डो को। पानी का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे इसमें। तो यहाँ पर बिना पानी का इस्तेमाल किए हमने गाजर की प्यूरे से जो है ऑरेंज कलर को गूंद लिया है, यानी डो को गूंद लिया है। लेकिन ये कलर जो है वो थोड़ा सा लाइट है। अब अगर मैं इससे ज़्यादा और गाजर की प्यूरे इसमें ऐड करूँगी तो इसकी डो नहीं बन पाएगा, ये गीला हो जाएगा और एक स्टिफ डो नहीं बन पाएगा इसका। तो इसीलिए मैं इसमें pinch of orange colour add करके और थोड़ा सा ब्राइट ऑरेंज कलर इसमें लेकर आऊँगी। ये ऑप्शनल है, अगर आप लोगों को कलर ऐड नहीं करना है तो ना ऐड करें। तो यहाँ पर हमारा ऑरेंज डो जो है वो रेडी हो गया है। तो ऑरेंज डो को बनाने के लिए हमने इस्तेमाल किया है 3 टेबलस्पून गाजर की प्यूरे और ये बाकी जो है वो बच चुका है। अब ग्रीन डो बनाने के लिए हम लेंगे एक बाउल में हाफ कप और अगेन 3 बड़ा चम्मच मैदा, हाफ टी स्पून नमक ऐड करेंगे और हाफ टी स्पून ऑयल ऐड करेंगे।
और अगेन इसे भी हम पानी से नहीं गूंदेंगे, इसे हम गूंदेंगे पालक की प्यूरे से। तो थोड़ा थोड़ा हम इसमें प्यूरे डालते जाएंगे और गूंदते जाएंगे, एक ही साथ पूरा हमें नहीं डालना है। और ग्रीन कलर के लिए हम कोई भी कलर यूज़ नहीं करेंगे, इसे हम पालक की प्यूरे से ही गूंदेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर बहुत ही अच्छा सा ग्रीन कलर हमारा आ चुका है। और इस डो को बनाने के लिए हमने जो है वो पूरा पालक का प्यूरे जो है इस्तेमाल कर लिया है। तो यहाँ पर हमारा ग्रीन वाला डो रेडी हो गया है। अब हम चलते हैं वाइट वाला डो बना लेते हैं। तो सेम वही एक बाउल में हम लेंगे हाफ कप और तीन बड़ा चम्मच मैदा और फिर हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून ऑयल और इसे हमें नॉर्मल पानी से गूंद लेना है। तो यहाँ पर तीनों टाइप का जो डो है वो रेडी हो चुका है। तो इन डो के ऊपर जो है वो थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करके रखेंगे। इससे क्या होगा, ये जो डो है वो हार्ड नहीं होगी, इस पर कोई पपड़ी नहीं जमेगी। तो यहाँ पर तीनों डो को हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। तो देखा आपने कितनी आसानी से हमने ऑरेंज कलर और ग्रीन कलर बना लिया, कितना हेल्दी वे से पालक और गाजर का इस्तेमाल करके। अब इस बाउल को जो है हमें क्लिंग रैप से रैप करके एक साइड में रख देंगे। अगर आपके पास क्लिंग रैप नहीं है तो आप नॉर्मल क्लॉथ या फिर किचन टॉवल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे हम एक साइड में रखेंगे और हम चलते हैं फिलिंग की तरफ। तो यहाँ पर फिलिंग तैयार करने के लिए हमने यहाँ पर लिया है हाफ़ के जी चिकन का मिन्स यानी चिकन का कीमा। कोशिश कीजिए कि आप चिकन का कीमे का ही इस्तेमाल करें, चिकन को ग्राइंड करके इस्तेमाल ना करें, उससे क्या होता है बहुत बारीक हो जाती है चिकन। तो हमें यहाँ पर चिकन का कीमा लेना है। अब हम इसमें डालेंगे एक कप यानी दो मीडियम साइज़ की प्याज। प्याज को जो है हमने ऑमलेट कट कर लिया है। अब साथ ही हम इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून नमक। नमक आप हस्ब ज़ायका डालें। अब एक टेबलस्पून हम इसमें डालेंगे ग्रेट किया हुआ लहसुन और साथ ही एक टेबलस्पून हम इसमें डालेंगे ग्रेट किया हुआ अदरक। वन टीस्पून हम इसमें डालेंगे ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च का पाउडर और वन टीस्पून हम इसमें डालेंगे चिली फ्लेक्स। अगेन तीखा जो है वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखें। और वन टीस्पून हम इसमें डालेंगे मिक्स्ड हर्ब, ये ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो ना डालें। वन टीस्पून हम इसमें डालेंगे ओरिगेनो और साथ ही हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून सोया सॉस। और अब इस मोमोज़ को हम बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल बनाने के लिए इसमें डालेंगे एक चिकन का क्यूब। ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं डालना तो ना डालें। इससे क्या होगा, ये मोमोज़ जो हैं वो बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल बनकर तैयार होंगे। अगर आप नहीं भी डालेंगे तो भी ये मोमोज़ बहुत अच्छे बनेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे थ्री टेबलस्पून मेल्टेड बटर। आप यहाँ पर घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस बटर से जो है हमारे मोमोज़ का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा, बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल आएगा। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर चिकन की फिलिंग जो है वो भी रेडी हो चुकी है और हमारे डो भी रेस्ट हो चुके हैं। तो अब हम चलते हैं आगे मोमोज़ बनाने के प्रोसेस में।
तो सबसे पहले जो हम वो ऑरेंज कलर का इस्तेमाल करेंगे। तो इस तरह से प्लेटफॉर्म पे मैंने थोड़ा सा खुश्क आटा डस्ट कर लिया है। आप चाहें तो ऑयल लगाकर भी इसे बेल सकते हैं। मैं यहाँ पर आटे का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये मैदा है ना, तो इसे बेलना थोड़ा सा ट्रिकी होता है, थोड़ा एफर्ट लगती है, थोड़ी सी मेहनत लगती है, लेकिन बेल जाते हैं, रोल हो जाते हैं। तो इसे हमें रोल कर लेना है। और मोमोज़ की जो शीट होती है वो बिल्कुल पतली होती है, तो जितना पॉसिबल हो सके उतना हम इसे पतला बेल लेंगे। ज़रूरी नहीं है कि हम इसे गोल बेल लें, कोई भी शेप का हमें इसे बेल लेना है, बस पतला होना चाहिए, क्योंकि मोमोज़ की शीट बिल्कुल पतली होती है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होती है। तो यहाँ पर हमने इसे बेल लिया है। अब हम इसे कट कर लेंगे। तो आप चाहें तो किसी कुकी कटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आपके पास कोई ढक्कन है तो आप उससे कट कर लें, या फिर शार्प एज वाले ग्लास आते हैं आप उससे भी कट कर सकते हैं। तो जो भी आपके पास अवेलेबल है उससे आप कट कर लें। तो यहाँ पर जो ऑरेंज वाली हमारी मोमोज़ की शीट है वो रेडी हो गई है। बिल्कुल सेम ऐसे ही हम वाइट वाली शीट को भी बेल कर और उसको भी कट कर लेंगे। तो यहाँ पर वाइट वाली जो मोमोज़ की शीट है वो भी रेडी हो गई है। इसे हमें बिल्कुल पतला रखना है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट बेलना है। अब दोबारा से हम ग्रीन वाले को भी इसी तरह से बेल लेंगे और उसके बाद से इसे भी हमें कट कर लेना है। तो यहाँ पर जो हमारी ग्रीन वाली शीट है वो भी रेडी हो चुकी है। तो देख सकते हैं यहाँ पर आप लोग। अब हम चलते हैं आगे के प्रोसेस में। तो यहाँ पर कितने प्यारे से लग रहे हैं ना ये तिरंगा मोमोज़ फ्लावर, देख सकते हैं आप लोग फ्लावर शेप में कितने अच्छे से बनकर तैयार हुए हैं। तो चलिए देख लीजिए कि इसे हमें कैसे बनाना है। तो ऑरेंज कलर हम लेंगे और उस पर थोड़ा सा पानी लगा लेंगे और फिर हम लेंगे वाइट कलर और फिर उस पर भी थोड़ा सा हम पानी लगा लेंगे और फिर हम लेंगे ग्रीन कलर। और इसके सेंटर में जो है हम चिकन की फिलिंग रखते जाएंगे। तो बहुत ज़्यादा फिलिंग नहीं रखना है हमें, मीडियम फिलिंग ही रखेंगे हम। चिकन की हम बहुत ज़्यादा फिलिंग रखेंगे तो ये फ्लावर्स जो है वो बन नहीं पाएंगे। अब हम क्या करेंगे, साइड्स में जो है वो पानी लगा लेंगे और एक साइड उठाकर हम और चिकन को पैक कर लेंगे। सिर्फ हमें चिकन को पैक करना है, एक सिरे से उठाकर दूसरे सिरे तक नहीं रखना है। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग वीडियो में मैंने सिर्फ चिकन को पैक कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, एक एंड को रोल करते हुए लाएंगे और दूसरे एंड तक मिला देंगे। यहाँ पर देखिए आप, और कुछ इस तरह से। और फिर हम यहाँ एंड में भी थोड़ा सा पानी लगाकर इसे सील कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा तिरंगा फ्लावर मोमोज जो है वो रेडी हो गया है। अब इसे हम थोड़ा सा खोल लेंगे, ओपन कर लेंगे तो ये हमारा खिला खिला फूल जैसा बनकर तैयार हो जाएगा। तो देखा आपने कितना आसान है इस फ्लावर शेप का मोमोज़ बनाने के लिए। एक और मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। तो अगेन हम पहले ऑरेंज को रखेंगे, वाइट को रखेंगे और ग्रीन को रखेंगे और पानी लगाते रहेंगे, ब्रश करते रहेंगे। और फिर हम क्या करेंगे, सेंटर में फिलिंग रखेंगे। अगेन फिलिंग जो है हमें ज़्यादा नहीं रखना है, मीडियम ही रखना है, बहुत कम भी नहीं बहुत ज़्यादा भी नहीं।
साइड्स में हम जो पानी ब्रश कर लेते हैं और फिर एक साइड को उठाकर, एक साइड को उठाकर हमें चिकन को पैक कर लेना है। तो यहाँ पर हम चिकन को पैक कर लेंगे और फिर एक साइड से रोल करते हुए लाएंगे और एंड में इसे जॉइन कर लेंगे। देखिए आप, इस तरह से हम रोल करते हुए लेकर आएंगे और जो एंड होगा वहाँ हम पानी लगाकर इसे सील कर लेंगे। तो यहाँ हम पानी लगाकर इसे सील कर देते हैं और फिर जो इनकी पंखुड़ियाँ हैं उन्हें हमें ओपन कर देना है। तो यहाँ पर हमारे फ्लावर शेप के Tiranga Momos जो है वो रेडी हो जाएंगे। तो सारे मोमोज़ को हम ऐसे ही बना लेंगे। और अब इन मोमोज़ को हमें स्टीम करना है, तो उसके लिए हम एक पॉट में पानी लेंगे और जब पानी खौलने लगेगा तब हम इस तरह से एक छन्नी रख देंगे और इसे हम ऑयल से ग्रीस कर देंगे। और अब हम इस पर सारे मोमोज़ जो है वो अरेंज करते जाएंगे और इसे हमें कवर करके 10 से 12 मिनट के लिए स्टीम कर लेना है। तो यहाँ पर 10 मिनट हो चुके हैं, मोमोज़ जो हैं वो रेडी हो चुके हैं। देख सकते हैं यहाँ पर कितना अच्छा इन पे जो है वो कलर आया है, जो हमारे Tiranga Momos हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। तो देखिए कितने प्यारे से ये मोमोज़ बने हैं। सारे मोमोज़ को हम निकाल लेते हैं और मोमोज़ का जो नेक्स्ट बैच है उसे हम स्टीम होने के लिए रख देंगे। तो लीजिए तैयार है यहाँ पर हमारे Tiranga Momos, वो भी फ्लावर के शेप में। देखिए कितने क्यूट लग रहे हैं ये मोमोज़, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। और आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये Tiranga Momos की रेसिपी कैसी लगी। और इंडिपेंडेंस डे और Republic Day पे आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। ट्रस्ट मी, आपको ये मोमोज़ बनाकर बहुत ही अच्छा लगेगा। और जो भी खाएगा इस मोमोज़ को वो आपकी बहुत ही तारीफ़ करेगा, क्योंकि बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये मोमोज़। और यहाँ पर इसे हमने, अ, फ्रेश क्रीम और मायोनीज़ के साथ मिक्स करके एक डिप बनाई है, तो ये उसके भी बहुत टेस्टी लग रही थी। उस डिप के साथ भी ये मोमोज़ जो हैं वो बहुत ही टेस्टी लग रहे थे। और ये क्रिएटिविटी करने में मुझे बहुत मज़ा आया, बहुत ही अच्छा लगा। तो इसके लिए तो कमेंट बॉक्स में एक फ़्लैग तो बनता ही है, तो आप लोग ज़रूर कमेंट करिएगा कि आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी। Tiranga Momos की ये रेसिपी अगर आप लोगों को पसंद आई है तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने का शुक्रिया। मिलते हैं कुछ और नई इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के साथ।